इस सवाल में हमें दिया गया है x is equal to log 12 base 10, y is equal to log 2 base 4 into log 9 base 10 and z is equal to log 0.4 base 10 तो हमें x minus y minus z का value point का है तो आप यहाँ पे देख रहे हो कि सभी logs का जो है वो base 10 ही है लेकिन सिर्फ यहाँ पे log 2 base 4 जो है इसका base अलग है तो यहाँ पे हम एक नया formula जो इस तारीश के से है कि अगर हमें दिया गया है कि log A base x by log B base x तो इसे हम लिख सकते हैं log A base B या फिर इसी का अगर हम opposite बोलते हैं तो log A base B अगर दिया गया है तो इसे हम लिख सकते हैं log A base x by log B base x जहाँ पे x जो है वो base होगा दोनों में common तो इसका इस्तेमाल करेंगे इसको हम break करने के लिए तो x minus y minus z का हम values put कर देते हैं तो हमें मिलेगा log 12 base 10 minus y के जगह पे होगा log 2 base 4 into log 9 base 10 minus z के जगह पे होगा log 0.4 base 10 is equal to log 12 base 10 minus इसे हम लिखेंगे log 2 base 10 by log 4 base 10 इस फॉर्मूला का इस्तेमाल कर रहे हैं हम यह आपे इंटू log 9 base 10 minus log 0.4 का हम लिख सकते हैं 4 by 10 base 10 is equal to हो जाएगा log 12 का हम लिख सकते हैं 3 into 4 so 3 into 4 base 10 minus log 2 base 10 by log 4 base 10 को लिखा जा सकता है 2 log 2 base 10 so यह हो जाएगा 2 log 2 base 10 into log 9 base 10 को लिखा जा सकता है यह 3 का square होता है इसे हम लिख सकते हैं 2 log 3 base 10 minus यहाँ पे हमें मिल रहा है log m by n का form तो इसे हम लिख सकते हैं log 4 base 10 minus log 10 base 10 is equal to हो जाएगा यहाँ पे भी m&n के form में हैं तो इसे हम लिख सकते हैं log 3 base 10 plus log 4 base 10 minus यहाँ पे log 2 base 10 and log 2 base 10 कर जा रहा है और यह 2 & 2 कर जा रहा है तो हमें मिलेगा minus log 3 base 10 और यहाँ पे हो जाएगा minus log 4 base 10 यह minus minus add होके हो जाएगा plus log 10 base 10 अब यहाँ पे log 4 log 4 कर जा रहा है log 3 & log 3 cancel हो जा रहा है तो हमें सिर्फ मिल रहा है log 10 base 10 जिसका value होता है log 10 base 10 is equal to 1 मतलब कि इसका answer 1 होगा इसी का इस दूसरा part है जिसमें हमसे पूछा गया है कि 13 to the power x minus y minus z कितना होगा is equal to हो जाएगा 13 to the power x minus y minus z मतलब कि इसका value अब यह भी हम लोगों ने 1 find किया है तो हो जाएगा 13 to the power 1 मतलब कि 13 ही इसका answer होगा थैंक यू